नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल एक्स सर्विसमैन में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों एक जो न्यूज़ है, जो बहुत बड़ी न्यूज़ बन के आ रही है उन फौजी भाइयों के लिए जो हैंडीकैप हैं, उनके लिए गवर्नमेंट ने एक pension का ऐलान किया है, उसके बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे। दोस्तों, गणतंत्र दिवस के मौके पर रक्षा मंत्रालय ने देश के पूर्व सैनिकों को बड़ा तोहफा देने का ऐलान किया है। और वो तोहफा क्या है, इसके बारे हम डिटेल में हम चर्चा करेंगे। उससे पहले अगर आप लोग नए हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। नोटिफिकेशन का जो आइकन है, घंटी का निशान है, उसको दबाना भी बिल्कुल फ्री है। उसको दबाने का और सब्सक्राइब करने का फ़ायदा ये है, जो कि मैं हर हर वीडियो में आपको बताता हूँ कि जब तक आप उसको दबाएंगे नहीं तब तक आपको हमारे नोटिफिकेशन नहीं आएंगे जब मैं कोई नई वीडियो डालूँगा तो, और चांसेस हैं कि आप उस वीडियो को मिस कर दें, ठीक है, या कोई जानकारी आपसे मिस हो जाए। तो इसलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटे का निशान ज़रूर दबाइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक कीजिए, प्यार दीजिए अपना। चलिए बात करते हैं दोस्तों, निर्मला सीतारमण जो हमारी डिफेंस मिनिस्टर हैं, उनकी आ, उनका जो मंत्रालय है वहाँ से एक न्यूज़ आ रही है, ठीक है। मंत्रालय की तरफ से जारी एक बयान में कहा गया है कि शारीरिक रूप से अक्षम यानी दिव्यांग पूर्व सैनिक कर्मियों को pension के तौर पर हर महीने अट्ठारह हज़ार रुपये दिए जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, गणतंत्र दिवस के मौके पर रक्षा मंत्रालय ने देश के पूर्व सैनिकों को बड़ा तोहफा देने का ऐलान किया है। मंत्रालय की तरफ से जारी एक बयान में कहा गया है कि शारीरिक रूप से अक्षम यानी दिव्यांग पूर्व सैनिकों सैन्य कर्मियों को pension के तौर पर हर महीने अट्ठारह हज़ार रुपये दिए जाएंगे। रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमण ने पूर्व दिव्यांग सैनिकों के नए pension पर अपनी मोहर लगा दी है। आपको बता दें कि इससे पहले सातवें वेतन आयोग ने दिव्यांग सैनिकों के pension के लिए स्लैब बेस्ड सिस्टम अपनाने का सुझाव दिया था। इस सिस्टम में कई पूर्व सैनिक नाराज हो गए थे। स्लैब बेस्ड सिस्टम अपनाने को लेकर सरकार की काफ़ी आलोचना हुई थी। यह मामला अनोमली कमेटी को भी भेज दिया गया था। अब सरकार ने फैसला लिया है कि पूर्व सैनिकों, दिव्यांग सैनिकों को pension के रूप में प्रति माह अट्ठारह हज़ार की रकम दी जाएगी। तो आशा करता हूं कि आप लोगों को ये न्यूज़ पसंद आई होगी। पसंद आए तो दोस्तों इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। जय हिंद, जय भारत।